हेलो दोस्तों, क्लास 11 की एडमिशन्स के लिए common merit list release हो चुकी है। अगर अभी तक आपने common merit list नहीं देखी तो जाकर जल्दी से ज़रूर देख लीजिए और वो लिस्ट कैसे देखनी है उसकी वीडियो बनाई जा चुकी है। उस वीडियो का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। साथ ही common merit list देखने के बाद आपको डिस्क्रिपेंसी भी चेक करनी है। डिस्क्रिपेंसी का मतलब फॉर्म में कुछ गलती तो नहीं हो गई है, और वो गलती कैसे देखनी है आपको, डिस्क्रिपेंसी लिस्ट कैसे देखनी है या डिस्क्रिपेंसी है या नहीं वो कैसे देखनी है, उसकी वीडियो भी बनाई जा चुकी है। आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उस वीडियो का लिंक भी मिल जाएगा। Common merit list में आपका नाम आ जाने के बाद क्या आपका एडमिशन पक्का हो जाता है? बहुत सारे स्टूडेंट्स को डाउट लग रहा है कि एडमिशन हो गया है, common merit list में नाम आ गया हमारा। ऐसा नहीं है। Common merit list में उन स्टूडेंट्स का नाम आया है जिन स्टूडेंट्स ने ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म फिल किया था। ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म फिल जिन्होंने भी किया है उनका नाम common merit list में दिया गया है, पर इसका मतलब ये नहीं है कि आपको स्कूल की सीट मिल गई है यानी कि आपका एडमिशन हो गया है। अगर आपको सीट मिल जाती है, एडमिशन हो जाता, तो आपके नाम के सामने आसपास ये ज़रूर लिखा होता कि आपके आपका एडमिशन किस स्कूल में हुआ है। तो common merit list में नाम आ जाने का मतलब ये नहीं है कि आपका एडमिशन पक्का हो गया है। एडमिशन पक्का हो गया है या नहीं हो गया ये कब पता लगेगा? ये पता लगेगा 19 अगस्त को। तो आपको थोड़ा सा और इंतज़ार करना होगा अभी। दोस्तों, वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया, और वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिए और आगे शेयर कीजिए, और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। मिलते हैं बहुत जल्द अगली वीडियो में।